सो गाइस, आप में से बहुत सारे लोग जो हैं वो पूछते हैं यार मेटावर्स रिलेटेड कॉइन्स बता दो, मेटावर्स रिलेटेड वीडियोस थोड़े से आप बता दो, मेटावर्स है क्या। तो बहुत सारे लोगों जिनको ऑलरेडी पता है मेटावर्स क्या है उनके लिए आज का वीडियो है। अगर आपको नहीं पता है तो नीचे मुझे कमेंट्स में आप जरूर बता सकते हैं। I will make sure there is a video on that. So with that being said guys, आज के इस वीडियो में बात कर रहे हैं पांच पोटेंशियल अच्छे कॉइन्स की जो कि मेटावर्स कैटेगरी में आते हैं। बात करेंगे कि वो यहाँ पे क्या-क्या कर रहे हैं एंड फ्यूचर में उनसे हम लोगों को क्या एक्सपेक्टेड है। तो एज ऑलवेज गाइस, आगे बढ़ने के पहले लाइक बटन जरूर दबा दें and let's get started with the video guys. As you always know, crypto currencies बहुत रिस्की हैं। ये जो वीडियोस हैं इनको एजुकेशनल वीडियोस की तरह ट्रीट करना चाहिए, ना कि फाइनेंशियल एडवाइस। तो प्लीज मेक श्योर आप अपने research and decisions and responsibility सिर्फ आपके पास रख रहे हैं, यूट्यूबर्स के हाथ में नहीं दे रहे हैं। But move to the screen और बात करेंगे टॉप तीन पहले मेटावर्स कॉइन्स की, उसके बाद दो अलग कैटेगरी के कॉइन्स हैं मेटावर-, मेटावर्स के अंदर ही आते हैं, बट ये थोड़ा बिजनेस प्ले है जो मुझे लगता है मेरे दिमाग में कि ये अच्छा प्ले हो सकता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस, जिसका आपने नाम ऑलरेडी जिंदगी में सुन ही लिया होगा, that is ape coin. Now ape coin की अगर बात करें तो युगा लैब्स यहाँ पे बहुत ही बड़ा नाम है, बोर्ड एप यॉट क्लब इतना बड़ा बड़ा नाम यहाँ पे एसोसिएटेड है। Not just big NFT projects but अच्छा रिकॉग्निशन, अच्छा ब्रांड रिकॉग्निशन, अच्छे लोग। सो अदर साइड मेटावर्स नाम की एक चीज यहाँ पे बिल्ड हो रही है जो काफी ज्यादा अपॉर्चुनिटीज बहुत सारे लोगों के लिए ओपन कर देता है। आप लोगों ने ऑलरेडी सुना होगा बोर्ड एप से रिलेटेड रेस्टोरेंट बन रहे हैं, ये वो फलाना ढिमका आपने ऑलरेडी सुन लिया होगा। So that I think makes a ape coin a very very strong project जिसकी तरफ हमारी यहाँ पे नजर होनी चाहिए। नाउ विद दैट एक चीज आपको याद रखनी है, ये जो कॉइन्स जिनकी मैं बात कर रहा हूँ ये अभी आप मैक्रो कंडीशंस के हिसाब से ध्यान से जो भी करना चाहते हैं करें। ऐसा मत करें कि मैंने वीडियो बना दिया और जाके धड़ से खरीद लिया। That is the wrong approach. Please timing, बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, उन चीज़ों पे आपको ध्यान देना है। अपना रिसर्च भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। With that being said, I think ape coin जो है काफ़ी अच्छा पोटेंशियल रखता है लॉन्ग टर्म में, बिकॉज एप कॉइन के पीछे जो लोग काम कर रहे हैं, एप कॉइन का जो कॉन्सेप्ट है, जो एक स्ट्रॉन्ग कंसिस्टेंट रोड मैप है, एक strong network of huge partnerships है, I think that opens a lot of doors for ape coin and specially other side का मेटावर्स। एंड आप लोगों ने नोटिस किया होगा रिसेंटली टेस्टिंग वगैरह में भी काफ़ी ज़्यादा बातें निकल कर आई थी, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ था। I think this is that blue chip जो आप बोलो ना टॉप तीन ब्लू चिप कॉइन्स, तो ये मेटावर्स में मेरे हिसाब से एक ब्लू चिप बनता है। नंबर दो, बात करेंगे सैंडबॉक्स के बारे में। नाउ सैंडबॉक्स आप लोगों ने again Sandbox is also not new. Sandbox जो है वो एक मेटावर्स के अंदर एक वॉक्सल सिस्टम में आपको चीज़ें बनाने, चीज़ें बेचने, खरीदने, लैंड, ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे दे देता है। It is a digital world, a virtual world है एक सैंडबॉक्स, जो कि सबसे बड़े मेटावर्स रिलेटेड प्रोजेक्ट्स में आता है। तो अगर मैं थोड़ा सा आपको सिर्फ मार्केट कैप की अगर हम बात करें तो 1.1 बिलियन डॉलर्स की मार्केट कैप यहाँ पे करंटली इसकी बन रही है। And Sandbox all in all एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ब्रांड बन चुका है। हालांकि यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो मैं नेक्स्ट कॉइन के साथ भी आपको बताऊंगा जो पूरी metaverse category at present face कर रही है। But with that being the point, हम अगर वैसे देखें, प्रोजेक्ट साइड से देखें, स्ट्रेंथ साइड से देखें, एंड क्या बन रहा है सिस्टम के अंदर, किस एफिशिएंसी से बन रहा है, किस क्वालिटी में बन रहा है, उस साइड से देखें तो Sandbox is that blue chip metaverse coin जो यहाँ पे काफ़ी अच्छा पोटेंशियल रखता है लॉन्ग टर्म के लिए, मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए, बेस्ड ऑन की अपना रोड मैप कितना अच्छा एग्जीक्यूट करते हैं एंड बेस्ड ऑन की मार्केट ऑफ कोर्स मैक्रोज यहाँ पे कैसे बिहेव करते हैं। तो Sandbox is one of those place. Number तीन, आपने अगर ऑलरेडी गेस नहीं किया है तो लाइक बटन दबा दें पहले तो, और चलते हैं नंबर तीन की तरफ विच इज डिसेंट्रालैंड माना। सो ये one of the oldest coins आ जाता है इस लिस्ट में एक्चुअली जो मैं आपके साथ आज शेयर कर रहा हूँ। And one of the oldest बोल रहा हूँ बिकॉज एक और है पुराना वाला, बट ये वन ऑफ द ओल्डेस्ट आ जाता है। इनका अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले एक, एक न्यूज़ आइटम यहाँ पे निकल कर आई थी कि यार माना का ऐसा हो गया, माना का वैसा हो गया, दस ही लोग आ रहे हैं। ऐसा नहीं है, दे हैव सम पीपल, हालांकि वो काउंट बहुत ही कम है, बट वो जो भी नंबर टैली हुआ है वो कुछ गलत हुआ है। But with that is not the problem and that is not what we are talking about today. आज हम बात करें डिसेंट्रलैंड के पोटेंशियल के बारे में। तो मैंने कुछ टाइम पहले आपके साथ एक अपडेट शेयर किया था जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था यार माना जो है ना वो थोड़ा गड़बड़ा रहा है अभी, माना का रोड मैप क्लियर नहीं हो रहा है, चीज़ें बिल्ड नहीं हो पा रही हैं, एंड माना अभी बहुत ही एक इकोनॉमिकल जोन बन गया है। सो क्या होता है, Decentraland even though it's a blue chip place, यहाँ पे बड़ी बड़ी कंपनीज करोड़ों में लैंड खरीद रही हैं, करोड़ों में लैंड्स बिके जा रहे हैं, एंड बस इतना ही हो रहा है। हम जैसे लोग जो हैं जो नए एंटर करने चाहें इस इकोसिस्टम में, उनके लिए एंटर करना बहुत ही महंगा और बहुत ही मुश्किल हो गया है माना का सिस्टम। तो that is my big concern with Mana. But because बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनीज यहाँ पे इन्वेस्ट कर रही हैं, माना बहुत सारे लोगों के लिए एक टूरिज्म का स्पॉट बनने का चांस है। It might not become an investment spot for retail investors, but coin तो हमेशा ओपन ही है, so coin is still has potential, but inside the metaverse ecosystem, inside the virtual world, वहां पे इन्वेस्ट कर पाना एक नॉर्मल एवरेज इंसान के लिए, मेरे और आपके जैसे के लिए, it is not possible. मतलब रिडिक्यूलस प्राइसिंग चल रही है। पर अगर कंपनीज अपने शोरूम तैयार कर रहे हैं, दैट मीन्स मेरे और आपके जैसे लोग खरीद भले ही ना पाए वहां पे, पर हम जाके घूम सकते हैं। So that part is still open. Virtual tourism वाला part I think is still open. Casino वगैरह जैसे चल रहा है पॉलीगॉन के थ्रू, तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे ओपन हैं। इन माई ओपिनियन ये भी एक स्ट्रॉन्ग कॉइन हो सकता है अगर चीज़ें ये स्टेबल तरीके से मैनेज कर पाएँ तो। अगर ये अभी बेयर मार्केट में आकर अपना प्रोडक्ट रोड मैप अच्छे से एग्जीक्यूट ना कर पाएँ, प्रोडक्ट अच्छे से एग्जीक्यूट ना कर पाएँ, तो थोड़ी मुश्किल यहाँ पे डिसेंट्रलैंड वालों को हो सकती है। बट इनके पास वो ब्रांड नेम है, पुराना नाम है, बड़ा नाम है, एवरीबडी नोज डिसेंट्रलैंड, And that makes it a very very special Bluechip metaverse coin. तो चलिए गाइस चलते हैं नंबर चार की तरफ। नंबर चार कॉइन की तरफ जाने के पहले हम बात करते हैं आज के वीडियो के स्पॉन्सर के बारे में। सो गाइस बात करते हैं आज के वीडियो के स्पॉन्सर की, जो है XDeFi wallet. Now this is a very highly recommended wallet जो कि आपको मल्टीपल चेन्स वाला जो आपका प्रॉब्लम है वो एक ही जगह पे सॉल्व कर देता है। जबकि हम बात करें मेटामास्क एंड बाकी के वॉलेट्स बहुत limited functionality and limited chains आपको अवेलेबल करके देते हैं। वहां पे XDeFi वॉलेट की अगर बात करें तो पंद्रह से ज़्यादा चेन्स जैसे कि Bitcoin, Litecoin, Avalanche, Fantom, Solana, all of these become available to you. So let's have a very quick look at XDeFi wallet. तो जैसे कि आप इनकी वेबसाइट पे अगर जाएंगे and by the way coin market cap and coin gecko पे इनका जो टोकन है एंड उससे रिलेटेड बाकी की जानकारी आप चाहते हैं तो आप ज़रूर जो है चेकआउट कर सकते हैं। एज ऑलवेज हम देखते हैं कि टीम एक्सपीरियंस्ड है या नहीं है, ट्रस्टवर्दी है या नहीं है। तो चालीस से ज़्यादा लोग ऑलरेडी XDeFi वॉलेट पे काम कर रहे हैं। And when we look at the backers and the investors, तो हम लोगों को एनिमोका ब्रांड्स, एलामेडा रिसर्च जो कि काफ़ी ज़्यादा वेल रिकॉग्नाइज्ड एंड रिस्पेक्टेबल नाम है, तो ये लोग इनको बैक कर रहे हैं। एक दूसरी बहुत ही अच्छी चीज़ जो मुझे लगी XDeFi वॉलेट के बारे में, ऑफ कोर्स इन लोगों का सिक्योरिटी ऑडिट हुआ हुआ है। इट्स अ डिसेंट्रलाइज्ड वॉलेट जो कि एक क्रोम एक्सटेंशन की तरह यूज हो सकता है। दे हैव जो भी सिक्योरिटी ऑडिट से जो भी जो सजेशंस आए थे वो इन्होंने पब्लिकली यहाँ पे शेयर किए, including the high risk ones. उन पे इन्होंने काम करके उसको इंप्लीमेंट कर दिया है, वो भी यहाँ पे पीडीएफ में मेंशन्ड है, ये आप इनके वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। And I think that is a very good and transparent way of running things personally. आपको पता है अपन लोग यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी को कितना वैल्यू करते हैं। तो अगर आप ये क्रोम एक्सटेंशन चेकआउट करना चाहते हैं, this works very similar to how you will use MetaMask. अगर आप वेबसाइट से भी जाते हैं that is also fine, but the link is going to be in the description below. अगर मैं क्रोम एक्सटेंशन यूज कर रहा हूँ तो फॉर एग्जांपल क्रोम एक्सटेंशन में एक एज अ विंडो इसको खोल लेता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं ये मैं अभी ये वॉलेट चला रहा हूँ। तो लेट्स से मैं यूनिस्वैप के साथ फॉर एग्जांपल कनेक्ट करना चाहता हूँ, कनेक्ट क्लिक करूंगा, यूनिस्वैप में जाके मेटामास्क पे क्लिक करूंगा तो मेटामास्क का पॉपअप खुल जाता है। वहां पे XDeFi कैसे कनेक्ट किया जाए, तो आप जब सेटिंग्स में जाएंगे वॉलेट के तो आप टॉप राइट पे जैसा देख सकते हैं एक, एक कमांड है जिसका नाम है प्रायोरिटाइज XDeFi, और जब आप इसको क्रोम एक्सटेंशन की तरह इंस्टॉल करेंगे तब भी वो आपको पूछेगा, तो इसको एनेबल कर देंगे हम। इसको जब हमने एनेबल कर दिया, यूनिस्वैप को रिफ्रेश कर लेंगे, और जब मैं कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करके मेटामास्क पे क्लिक करूंगा तो अब जो पॉपअप खुलेगा वो XDeFi का खुलेगा और XDeFi कनेक्ट होगा, right. So it is very easy कि मैं जो अगर मैं कोई एक्सटर्नल डैप्स यूज कर रहा हूं तो मैं उनके साथ कनेक्ट कर सकता हूं। But here is another amazing thing कि मुझे डैप्स यूज करने की जरूरत नहीं है। इनके पास सारी चेन्स की NFTs एक जगह पे दिख जाती हैं। तो जैसे मछली वाला बंदा है ये सोलाना पे है, बिल्ली है ये इथीरियम पे है, but I can see them at the same place in the wallet. अलग अलग चेन्स पे हैं बट मुझे एक जगह पे दिख जाती है, एंड मैं इसी इंटरफेस से बिना कुछ चेन चेंज किए, बिना कुछ किए भेज और रिसीव कर सकता हूँ। But great thing is Paraswap और ये वर्म होल, इनको यूज करके यहाँ पर अपने पास एक स्वैप का ऑप्शन अवेलेबल है। ये क्रॉस चेन स्वैप आपके लिए इनेबल कर देता है। तो जस्ट एज एन एग्जांपल यहाँ पे रून है मेरे पास थॉर चेन के ऊपर, मुझे चाहिए BNB बाइनेंस नेटवर्क के ऊपर। तो लेट से मैं मैक्सिमम यहाँ पे करना चाहता हूँ, अनदर थिंग, मेटामास्क वगैरह में जब आप ट्रांजैक्शन करते हैं इस तरह का, पे एक फी लगती है, यहाँ पे यहाँ नहीं लगती है। So I will just review the transaction, मेरे को point one seven B N B मिल जाएगा। इसमें राउटिंग में वो अलग-अलग मुझे यहाँ पे बता देंगे कि कौन से, अ, किस तरह से वो राउट हो रहा है पूरा का पूरा ट्रांजैक्शन। I will proceed. अब ये यहाँ पे जो ट्रांजैक्शन है मैं उसको क्लिक कर देता हूँ और ये ट्रांजैक्शन प्रोसेस हो जाएगी और मेरे वॉलेट में जो है बी एन बी अवेलेबल हो जाएगा। As simple as that. Now of course because हम Blockchain पे ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, जिस चेन पे कर रहे हैं, जो सेंडिंग चेन है एंड जो रिसीविंग चेन है, उसके बेस पे कुछ ना कुछ टाइम लगेगा, वो आपको पता ही है, चेन के हिसाब से लगेगा। यहाँ पे जैसा कि आ रहा है स्वैप कंप्लीट, तो यहाँ पे स्वैप कंप्लीट हो गया और मेरे पास आप नोटिस करें जो रून था वो चला गया है, अब मेरे पास बी एन बी यहाँ पे अकाउंट पे आ गया है। It's as simple as straightforward as that. So as I said, link नीचे डिस्क्रिप्शन में है, make sure to check it out. Of course thanks a lot to XDeFi for sponsoring आज का video guys. Crypto products and NFTs are unregulated and can be highly risky. There may be no regulatory recourse for any loss from such transactions. Alright guys, as I said, XDeFi का लिंक आपको जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Uh, moving on to number चार कॉइन, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था नंबर चार और नंबर पाँच कॉइन जो है वो थोड़े बिजनेस प्लेस होंगे। एंड बिजनेस प्लेस का मेरा मतलब ये है कि यार मेटावर्स, यहाँ पे मेटावर्स वाले लोग जो हैं वो पैसा बनाएंगे, दैट इज ग्रेट। मेटावर्स वाले जो मेटावर्स में बना रहे हैं चीज़ें वो पैसा बना सकते हैं, मेटावर्स में पैसा इन्वेस्ट करने वाले लोग पैसा बना सकते हैं, मेटावर्स में पार्टिसिपेट करने वाले लोग पैसा बना सकते हैं। But there is one more kind of person जो एज अ प्रोजेक्ट अच्छा कर सकता है एंड काफ़ी अच्छा पैसा बना सकता है as a business, and that is a project. क्या बहुत सिंपल सी चीज़ है, आप गोल्ड माइन रश आपको पता होगा, तो गोल्ड माइन में गोल्ड माइन खोलने वाले, माइन खरीदने वालों ने बहुत पैसा बनाया, माइन में खुदाई करने वालों ने बहुत पैसा बनाया, एंड खुदाई पैसा करने वालों मतलब जिन्होंने गोल्ड निकाला उसमें से उन्होंने बहुत पैसा बनाया। पर और किसने पैसा बनाया? उन लोगों ने जो माइन में काम करने वाले वर्कर्स को कपड़े बेच रहे थे, उनको फावड़े वगैरह बेच रहे थे, एंड उन्हीं कपड़ों की कंपनी में एक कंपनी थी लीवाइस जीन्स नाम की। सो, वही सेम तरीका मेटावर्स है। अब मेटावर्स के अंदर सेकंड लेयर ऑफ यूटिलिटी उस बिजनेस को कौन दे सकता है, किस तरीके से दे सकता है, वो दो कॉइन्स की आज के इस वीडियो में मैं एडिशनली बात करना चाहता हूं। And fourth coin is Enjin. Enjin भी एक ब्लू चिप है, बड़े काफी स्ट्रॉन्ग बिजनेस प्रोपोजिशन लाता है मेरे हिसाब से, बिकॉज ये डेवलपर्स को, गेम डेवलपर्स को एंड डेवलपमेंट टीम्स को एनेबल करता है अपने वर्चुअल एसेट्स को एक तरीके से, एक कंबाइंड तरीके से एक कम्युनिटी के सामने प्रेजेंट करने का। And that I think is a great thing. ये काफ़ी अच्छा पोटेंशियल रखता है अगर हम उस एंगल से इंजन के बारे में सोचें, क्योंकि इंजन चीज़ें ईजी करता है, इंजन एक इंटरकनेक्टेड नेटवर्क देता है। तो अगर मैं एक गेम डेवलपर हूँ, मैं पांच गेम्स लॉन्च करना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि उसमें पांचों गेम्स में सेम एसेट यूज हो जाए, इस तरह की जो चीज़ें हैं जो बोलने में छोटी हैं बट डेवलपमेंट साइड से बहुत बड़ी, बहुत मुश्किल हो जाती है बहुत बार, एंड बहुत I I will say inconsistent हो जाती हैं because of blockchain, Enjin वो चीज़ें ईजी करता है, तो वो एक प्लेटफॉर्म देता है गेम क्रिएटर्स को, गेम डेवलपर्स को, and I think that makes it a very very special project. And Enjin की टीम की तो बात मत ही करें तो अच्छा है, ये सारे एकदम धुरंधर ही धुरंधर गेम्स के उससे आते हैं। Plus Enjin was not a blockchain project first, Enjin was a gaming project first, बाद में वो Blockchain बना है। नंबर पाँच is on a similar note, जो आज की इस लिस्ट में अगर आप नोटिस करें एंजिन वगैरह सब देख लें, 400 मिलियन वगैरह की मार्केट कैप है। आज की मेरी इस लिस्ट में सबसे छोटा कॉइन है दैट इज अल्ट्रा, जो 100 मिलियन डॉलर्स की मार्केट कैप में अभी आ रहा है एंड ये काफी ग्रो हुआ है पहले से। बट अल्ट्रा क्या है गाइज? स्टीम नाम का मार्केट प्लेस आपने सुना होगा। ऐसे गेम्स के लिए मार्केट प्लेसेस होते हैं, जैसे अमेजॉन है ई कॉमर्स में प्रोडक्ट्स के लिए, वैसे गेम के लिए स्टीम नाम का एक मार्केट प्लेस है जो पूरी दुनिया में बहुत ज्यादा पॉपुलर है। It is the biggest platform, it is not the only platform but the biggest है। तो उसमें अगर मेरे को काउंटर स्ट्राइक पे कुछ एसेट्स चाहिए या मेरे असैसिन्स क्रीड के कोई एसेट हैं, Steam owns it hundred percent. Steam कल चाहे मेरा काउंटर स्ट्राइक का अकाउंट बंद कर दे, और क-, ऐसे बहुत लोग हैं दुनिया में जिनके हजारों डॉलर के स्किन्स और गेम के एसेट्स वगैरह थे जो उन्होंने बंद कर दिया, मन में आया तो, right. They have zero ownership और players have zero ownership. Steam ये एक प्लेटफॉर्म है, it is the biggest, it is great, right. बहुत ही एक्चुअली अच्छा प्लेटफॉर्म है, ये सिर्फ एक बुरी बात है ऐसा नहीं है, बट पॉइंट इज अच्छा है। अल्ट्रा उस मॉडल को Blockchain में लेकर आता है। अल्ट्रा एक मार्केट प्लेस स्ट्रक्चर यहाँ पे देता है। तो आप इनफैक्ट कॉइन मार्केट कैप पे जाके जैसा कि पढ़ेंगे तो अल्ट्रा क्या करता है, अल्ट्रा गेम डेवलपर्स को, गेम पब्लिशर्स को जो है एक अच्छा पोटेंशियल यहाँ पर देता है। एट द सेम टाइम आप जैसे यहाँ पे कर सकते हो कि यहाँ पे मार्केटिंग टूल्स एंड बहुत सारी चीजें जो है अल्ट्रा के ऊपर अगर आप चीजें पब्लिश कर रहे हो तो आपको मिलती हैं। प्लस जो टीम है वो टेक साइड से एक्सपीरियंस टीम आती है। तो आई डू ऑल्सो फील कि Ultra as a project has a lot of potential. As a coin I am not sure, क्योंकि मुझे पता नहीं है इनका अभी क्या मार्केटिंग बजट कैसा है, यूट्यूबर्स के साथ, इन्फ्लुएंसर्स के साथ काम करते हैं नहीं करते हैं। एंड you know कि इस फील्ड में इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप कंटेंट क्रिएटर्स का ट्रस्ट भी बोरो कर सको, तो वो करेंगे या नहीं करेंगे आई डोंट नो, सो वो अब टाइम ही बताएगा। बट कुछ काफ़ी हाईली रेटेड यूट्यूबर्स इनके बारे में बात कर चुके हैं, but that is not our selection criteria. अपना सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है, क्या ये एक स्ट्रॉन्ग प्रॉफिटेबल बिजनेस बना सकते हैं? एंड अभी के लिए तो ऐसा लग रहा है कि बना सकते हैं फॉर Blockchain गेम्स। तो जैसे जैसे Blockchain गेम्स का इकोनॉमी बढ़ेगा, Ultra as a market place has a lot of chance to grow. Now being one of the biggest blockchain gaming market places, it has that potential in my opinion. तो ये पांच कॉइन्स जो हैं मेटावर्स के मेरे हिसाब से एक लॉन्ग टर्म में अच्छा पोटेंशियल रखते हैं। Now once again guys, this is an educational video, don't treat it as financial advice. ये मेरा ओपिनियन है, इसके ऊपर आपका रिसर्च, आपका खुद का रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपका रिस्क मिटिगेशन, आपका पोर्टफोलियो एलोकेशन, हजार चीजें आपको सोचना है और फिर देखना है कि does any of these coins make sense for you और not. It can also be कि आपके लिए जीरो सेंस बनाते हैं ये कॉइन्स।
तो वो भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है गाइस। सो दैट्स इट, ये था आज का video. And once again thanks to XDeFi for sponsoring the video. Link आपको जो है जैसे कि मैंने बताया डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे। आई होप आप लोगों ने लाइक बटन ऑलरेडी दबा दिया है, अगर नहीं दबाया तो लाइक जरूर दबाएं। एंड अगर आप चैनल पर सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब भी कर दें guys. This is Shivam signing off, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।